आज हमारी रसोई में बनने जा रही है एक कप सूजी से एकदम चटपटा, खस्ता और खाने में बेहद स्वादिष्ट स्नैक की रेसिपी। एक बार आप लोग ज़रूर से ट्राई करिएगा, एकदम खस्ता बनते हैं, आप इसे महीनों तक स्टोर कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कितने फूले फूले बने हैं और कितना खस्ता बना है। एक मैं आप लोग को तोड़कर भी दिखाऊंगी। ये देखिए मैं तोड़ रही हूँ, कितना खस्ता बना है, देख सकते हैं। और झटपट से आप इसे अपने घर में बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि आज इस रेसिपी को कैसे बनाना है। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है सूजी। तो यहाँ पर मैं एक कप से थोड़ा सा कम सूजी ली हूँ। तो ये बहुत ज़्यादा मोटे वाले सूजी है, आप चाहे तो इससे बारीक सूजी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी सूजी को हम डाल देंगे ग्राइंडिंग जार में और इसे हम एकदम बारीक फाइन पाउडर पीस कर तैयार कर लेंगे। तो सूजी को एकदम बारीक पीसना है। तो सूजी को मैंने एकदम बारीक पीस लिया है। तो मैं आप लोग को दिखा देती हूँ कितना बारीक है। तो देख सकते हैं कि सूजी को मैंने एकदम बारीक पीसा है। पीसने के बाद आप ढक्कन को तुरंत मत खोलिएगा, नहीं तो क्या होगा ना कि पूरा जो पाउडर है ना ऊपर उड़ कर आएगी, इसलिए कुछ टाइम बाद खोलिएगा। अब एक परात में सभी सूजी का जो पाउडर है हम निकाल लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे बेसन। तो यहाँ पर ज़्यादा बेसन का इस्तेमाल नहीं करना है, सिर्फ दो छोटी चम्मच बेसन डाल देना है। बेसन के साथ में अब हम इसमें थोड़ा सा डालेंगे इसमें मोयन के लिए घी। तो यहाँ लगभग एक चम्मच है, अगर आप मेल्ट करेंगे तो दो चम्मच हो जाएगी छोटी चम्मच से। थोड़ा सा नमक डाल देंगे, यानी स्वाद अनुसार डाल देंगे और अच्छे से हम मिक्स करेंगे। तो हाथों से इसे पहले अच्छा से हम मिला लेंगे। घी डालने से ये जो हमारी स्नैक्स बनेगी ना बहुत ही ज़्यादा खस्ता एकदम करारा बनेंगे और एकदम फूले फूले बनेंगे। तो घी को अच्छा से मिला लेना है। तो देख सकते हैं घी जो है ना अच्छा से मिल गई है पूरी तरह से। आप हाथों में इस तरह से मुठिया बांधेंगे तो इस तरह से मुठिया बनेगी। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा गर्म पानी, हल्का गुनगुना पानी से हम सूजी को गूँथ कर तैयार करेंगे। जैसे हम आटा गूँथते हैं उसी तरह से गूँथेंगे हम। तो एक ही बार ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और आटा को हम गूँथ कर तैयार करेंगे। तो बहुत ज़्यादा आटा को मुलायम नहीं गूँथना है, हल्का सा इसे टाइट गूँथना है। थोड़ा सा पानी और डाल देंगे। अभी आटा जो है ना थोड़ा सा ज़्यादा सख्त है और अच्छा से इसे हम गूँथ कर तैयार करेंगे। तो लगभग आटा गूँथने में आपको तीन से चार मिनट का समय लग जाएगा, क्योंकि सूजी है तो अच्छा से इसे गूँथ कर चिकना करना है।
तो सूजी को मैंने गूँथ लिया है, अब इसे हम ढककर पाँच मिनट के लिए रख देंगे ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो गए हैं, सूजी अच्छे से फूल गए हैं। बहुत लंबे समय तक मत रखिएगा, सिर्फ पाँच मिनट रखिएगा और तुरंत बनाना शुरू कर दीजिएगा। थोड़ा सा हम चिकना कर लिए हैं और यहाँ पर मैं तीन लोइयाँ काट ली हूँ। एक लोई को उठाएंगे और इसे एक पेड़ा का शेप दे देंगे, क्योंकि हमें इसे रोटी कितना बड़ा इसे बेल कर तैयार करना है। तो बहुत आसानी से ये बेला जाएगी। अब इसे हम ढक देंगे ताकि कड़ा ना हो। अब लोई को चिपटा करेंगे चकले पे रखकर और बेलन से इसे हम दबाते हुए बेलेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये जो रोटी है बिल्कुल भी नहीं फट रही है। तो इस तरीक़ा से जब आप आटा लगाएंगे सूजी का तो बिल्कुल भी नहीं फटेंगे और बहुत आसानी से आप बेल पाएंगे। बेलने के लिए आपको ना तो आटा की ज़रूरत पड़ेगी ना तो तेल की, ऐसे ही आप बहुत अच्छा से बेल लेंगे। तो रोटी से थोड़ा सा पतला इसको बेलेंगे और चारों तरफ एक ही बराबर बेलेंगे, मोटा पतला बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अब एक पिज़्ज़ा कटर हम लेंगे, साइड साइड से हम कट करके निकाल देंगे इस तरह से। आप चाहे तो चाकू से भी काट सकते हैं इसे, और बीच में एक लाइन हम काट लेंगे, फिर साइड साइड से हम काटेंगे आधी आधी इंच की दूरी पे। आपको कितना बड़ा साइज स्नैक बनाना है उसके हिसाब से कटिंग कर सकते हैं, चाहे तो छोटे छोटे पीसेस में काट सकते हैं या बड़े बड़े पीसेस में काट सकते हैं। अब इस तरह से निकाल लेंगे और निकालने के बाद में हम प्लेट में रख लेंगे। तो देख सकते हैं थोड़े से मैं बड़े बड़े साइज में काटी हूँ इस तरह से। तो चलिए इसे हम प्लेट में रख लेते हैं। और साथ में आप लोग को मैं याद भी दिला रही हूँ कि आज की अगर हमारी सूजी की ये रेसिपी आप लोग को ज़रा सा भी पसंद आ रही होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दीजिएगा। और जो फ्रेंड अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ वो वीडियो आप तक तुरंत का तुरंत पहुँचे।
इस तरह से सभी रोटी को बेल लेना है और बेलने के बाद में काट लेना है। आप चाहे तो आप बेलते जाइए, काटते जाइए और तेल में इसे छानते जाइए, लेकिन सबसे आसान है कि इसे आप बेल लीजिए और काट लीजिए, उसके बाद में इसे तेल में तलिए। जब एक ही बार में आप इसे तेल में तलेंगे बेलने के बाद में तो इसे ढककर रखिएगा ताकि ये सूखे बिल्कुल भी ना। यहाँ पर तेल को अच्छा से गर्म कर लेना है, एकदम हीट कर लेना है। उसके बाद में एक एक करके डालना है। जैसे जैसे आप डालते जाएंगे एक एक करके देख सकते हैं तैरते हुए फूलते हुए ऊपर आ रही है। एक ही बार में अगर ज़्यादा डाल देंगे तो ये अच्छे से नहीं फूलेंगे, एक एक करके डालेंगे तो बहुत अच्छे से और सभी फूल कर तैयार हो जाएंगे।
जब ये पूरी तरह से फूल जाए उस समय गैस का फ्लेम लो कर देना है और उलटते पलटते इसे चलाते हुए एकदम क्रिस्पी कर लेना है। तो लगभग आपको दो से तीन मिनट का समय लग जाएगा, ज़्यादा समय बिल्कुल भी नहीं लगते हैं इसे तलने में, बहुत जल्दी बन जाते हैं। देख सकते हैं कि सुनहरा गोल्डन लाइट कलर आ गया है और एकदम सभी फूल गए हैं। अब इसे हम तेल में से छान करके निकाल लेंगे प्लेट में। तेल बिल्कुल भी नहीं सोखते हैं, एकदम करारा, एकदम क्रिस्पी, एकदम खस्ता बनते हैं। इसी तरह से हम सभी स्नैक को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए दूसरा बैच में बना रही हूँ, कितना अच्छा से फूल रहे हैं। अब इस तरह से हम इसको भी निकाल लेंगे और सभी इस तरह से हम बना करके तैयार कर लेंगे। एकदम फूले फूले बनते हैं, एकदम क्रिस्पी बनते हैं। चलिए गैस को बंद कर देते हैं। तो यहाँ पर हमारी सूजी की सभी स्नैक बनकर तैयार हो गई हैं। अब इसके ऊपर हम कुछ मसाला डालेंगे। तो थोड़ा सा हम चाट मसाला डाल देंगे इसके ऊपर और थोड़ा सा हम डाल देंगे हरे धनिया की पाउडर। तो ये मैं हरे धनिया को सुखाकर इसका पाउडर बनाकर रखी हूँ, वो डाल रही हूँ। अगर इसकी रेसिपी चाहिए तो मैं लिंक दे दूँगी, आप देख सकते हैं वीडियो के नीचे। और थोड़ा सा कुटी हुई लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। तो हमारी स्नैक बनकर तैयार हो गए हैं, एकदम चटपटा, एकदम करारा बने हैं। अभी इस मसाला को हम बड़े से बर्तन में डालकर हम अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। तो यहाँ पर बड़े से बर्तन में ली हूँ और सभी हम स्नैक को डाल दे रही हूँ बड़े से बर्तन में। तो देख सकते हैं आवाज़ आपको आ रही है, कितनी क्रिस्पी बने हैं, एकदम खस्ता, एकदम करारा बने हैं। अब इसे हम अच्छा से मिला लेते हैं ताकि मसाला जो है ना इसके ऊपर कोटिंग हो जाए। आवाज़ से आपको पता चल रहा होगा कितना खस्ता बना हुआ है। तो यहाँ पर मैं तोड़कर भी दिखा रही हूँ, देख सकते हैं बहुत ज़्यादा खस्ता बने हैं। अगर घर में छोटी मोटी पार्टी हो तो आप इसे बना सकते हैं। अभी तो बहुत सारे त्यौहार भी आ रहे हैं तो त्यौहार में भी इसे बना सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप इसे नमकीन भी बोल सकते हैं या मठरी भी बोल सकते हैं या स्नैक भी बोल सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो ये सूजी से बना हुआ है, लंबे समय तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं, महीनों तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। आप चाहे तो इस तरह से आप इसका दूसरी रेसिपी भी बना सकते हैं। तो इसे मैं तोड़ रही हूँ, तोड़ के प्लेट में लगा रही हूँ। अभी इसका मैं दूसरी तरह से खाने के लिए बनाना आप लोग को बता रही हूँ कि आप इस तरह से भी खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। इस तरह से इसका चाट भी बना सकते हैं।
तो यहाँ पर मैं तोड़ तोड़ के रख ली हूँ। तो यहाँ पर मैं कुछ सब्जियाँ ली हूँ, टमाटर, प्याज, धनिया की पत्ती, थोड़ा सा इसके ऊपर मैं चाट मसाला डाल दी हूँ और थोड़ा सा मिर्ची का पाउडर अच्छे से मैं मिला दी हूँ। अब बीच बीच में इसको हम भर देंगे। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, चटपटा लगते हैं। और आप चाहे तो इसके ऊपर दही भी डाल सकते हैं या मीठी चटनी भी डालकर खा सकते हैं। तो कैसी लगी आज की रेसिपी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। एकदम new recipe है, एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा। आप लोग को इतना ज़्यादा पसंद आएगी ना कि आप हमेशा बनाने के लिए।
ना मावा ना खोवा, सिर्फ और सिर्फ घर में पड़ी दो चीज़ों से बनेगी ये महीनों तक चलने वाली बिल्कुल हलवाई जैसी रस भरी मिठाई। इसके आगे गुलाब जामुन, रसगुल्ला भी आपको फेल लगेंगे। अगर आज की हमारी रस भरी मिठाई आप लोग को पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एकदम रस से भरी, एकदम सॉफ्ट मुलायम ये मिठाई बनते हैं और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। ये रस से भरी मिठाई हम बनाएंगे सूजी से। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक कप भर के सूजी। एक कप में पंद्रह से बीस मिठाई बनकर तैयार हो जाएंगे। तो यहाँ पर मोटे दानेदार सूजी है, आप चाहे तो बारीक सूजी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर भूनने के लिए मैं पैन को गैस पे रख दी हूँ और सभी सूजी को हम पैन में डाल देंगे और इसे मीडियम लो टू फ्लेम पे भूनेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें एक चम्मच देसी घी डाल देंगे। घी की जगह आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इस मिठाई में घी सबसे ज़्यादा अच्छा रहेगी। और मीडियम लो टू फ्लेम पे इसे हम चलाते हुए भूनेंगे ताकि सूजी का जो कच्चापन है निकल जाए। सूजी को लाल बिल्कुल भी नहीं करना है, सिर्फ इसका हम कच्चापन निकालेंगे। सूजी भूनने से एकदम दानेदार हमारी मिठाई बनेगी। सूजी का मिठाई तो आप सभी ने बहुत बार बनाए होंगे, लेकिन इस तरीक़ा से आपने कभी ट्राई नहीं किए होंगे। इस तरीक़ा से आप बनाएंगे तो आपकी रस भरी मिठाई बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनेंगे। सूजी को मैंने हल्का सा भून लिया है। अब इसमें मैं डालूंगी दो कप दूध। तो यहाँ पर मैं एक कप दूध अभी ले रही हूँ, एक कप दूध मैं बाद में डालूँगी। तो यहाँ पर थोड़ा-थोड़ा करके दूध को डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे। एक ही बार दूध को नहीं डालना है, नहीं तो आप उसे मिक्स नहीं कर पाएंगे, इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और धीरे-धीरे इसे मिलाते जाएंगे ताकि इसमें लम्स बिल्कुल भी ना बने।
तो यहाँ पर मीडियम लो टू फ्लेम पे ही चलाते हुए पकाना है। गैस का फ्लेम बिल्कुल भी हाई नहीं करना है, इस बात का आप लोग ध्यान दीजिएगा। एक कप दूध मैं और ली हूँ। तो थोड़ा थोड़ा दूध को डालते जाएंगे और इसे अच्छा से कचूला से मिलाते जाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैं थोड़ा थोड़ा ही दूध डाल रही हूँ, एक ही बार में दूध बिल्कुल भी नहीं डालना है, नहीं तो गुठलियाँ बनने की डर रहेगी। थोड़ा सा हम इसमें केसर डाल देंगे ताकि मिठाई में अच्छा सा कलर आए। अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। इस मिठाई में मैं कोई कलर का इस्तेमाल नहीं करने वाली हूँ। आप चाहे तो फ्रूट कलर का भी इस्तेमाल थोड़ा सा कर सकते हैं, लेकिन मैं केसर का इस्तेमाल की, इससे कलर बहुत ही ज़्यादा प्यारी आएगी। बाकी को जो दूध बची हुई थी उसको मैंने डाल दिया है। और मीडियम लो टू फ्लेम से कम से कम पाँच से छः मिनट तक हम इसे पकाएंगे। तो जैसे जैसे आप चलाते जाएंगे जो सूजी है पूरी तरह से एकदम मेल्ट हो जाएगी, देख सकते हैं। इसमें गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए और इसे मसल मसल कर इसे अच्छा से इस तरह से बना लेना है ताकि ये पूरी तरह से पेन छोड़ दे। अब गैस को बंद कर देंगे और इसे हम निकाल लेंगे एक दूसरे परात में ठंडा होने के लिए। पूरी तरह से ठंडा नहीं करना है, अभी थोड़ा सा ठंडा होगी तब तक हम इसके लिए चाशनी तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैं डेढ़ कप के लगभग में चीनी लूँगी। तो आप चाशनी थोड़ा सा इसमें ज़्यादा बनाना पड़ेगा क्योंकि बहुत ज़्यादा ये चाशनी सोखती है। अब इसमें हम डाल देंगे उसी कप से दो कप पानी। तो यहाँ पर डेढ़ कप चीनी लेना है, दो कप पानी डालना है और गैस का फ्लेम हाई करके चाशनी को चलाते हुए पकाना है। इसमें तार बिल्कुल भी नहीं बनाना है, बस चाशनी गाढ़ी हो जाए उतना ही पकाना है। लगभग आपको पाँच से छः मिनट का समय लग जाएगा। थोड़ा सा केसर डाल देंगे इसमें ताकि चाशनी में भी थोड़ा सा अच्छा सा कलर आ जाए। तो यहाँ पर चाशनी पकाते हुए हमें छः से सात मिनट का समय लग गया है। देख सकते हैं चाशनी एकदम गाढ़ी हो गई है। थोड़ा सा हम इलायची का पाउडर डाल देंगे, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, अच्छा सा फ्लेवर आती है। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर चाशनी हल्का सा चिपचिपाहट होने लगी है, इसे तार बिल्कुल भी नहीं बनाना है। तो हल्का सा चिपचिपाहट आने लगे, बस गैस को बंद कर देना है और ठंडा होने के लिए चाशनी को रख देना है। तो इसे गर्म नहीं रखना है, ठंडा होने के लिए चाशनी को रखना है। यहाँ पर आटा भी हमारी हल्का सा ठंडी हो गई है। थोड़ा सा हम हाथों में तेल या घी लगा लेंगे ताकि हाथों में चिपके ना, और मसल मसल कर एकदम स्मूथ सा हम इसे गूँथ कर तैयार करेंगे। तो सूजी है एकदम दानेदार होती है, तो इसे अच्छा से हम गूँथ लेंगे ताकि जब हम मिठाई बनाए तो बिल्कुल भी ना फटे।
अक्सर सब लोग बनाते हैं सूजी का मिठाई तो कहीं फट जाती है तेल में डालते हुए, कहीं बिखर जाती है तो इस तरह से आप बनाएंगे तो बिल्कुल भी नहीं फटेंगे। एक चम्मच हम इसमें मिल्क पाउडर डाल देंगे और अच्छा से इसे हम मिला लेंगे। अगर आपका आटा गीली हो जाए तो सूजी बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करिएगा। सूजी की जगह आप यहाँ पर मैदा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसे अच्छा से इसे मसल मसल कर हम गूँथ लेंगे, एकदम चिकना कर लेंगे। तो यहाँ पर आटा देख सकते हैं एकदम चिकना हो गया है, एकदम स्मूथ हो गया है। आटा को पाँच से छः मिनट तक अच्छा से गूँथना है। तो यहाँ पर मैं लोई बना रही हूँ, देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं फट रहे हैं। अब एक गोल शेप में बनाएंगे और बनाने के बाद में इसे हल्के हाथों से इसे प्रेस करेंगे, दबा देंगे। तो इस तरह से छोटे-छोटे बनाएंगे तो बिल्कुल भी कच्चे नहीं रहेंगे और अंदर से पूरी तरह से एकदम पक जाएंगे और फूल कर इसका दो गुना साइज बढ़ जाएंगे। तो बहुत बड़े साइज में इसे मत बनाइएगा। तो यहाँ पर मैं गुलाब जामुन नहीं बना रही हूँ फ्रेंड, मैं रस भरी मिठाई बना रही हूँ बिल्कुल अलग तरीका से। तो यहाँ पर सभी मिठाइयाँ बनकर इस तरह से तैयार हो गई हैं। अब यहाँ पर तलने के लिए तेल या घी दोनों में से कोई चीज़ ले सकते हैं और तेल को अच्छा से पहले गरम कर लेना है। उसके बाद गैस का फ्लेम मीडियम लो कर देना है और एक गोली इसमें डाल देना है। तो देख, गोली डालने के बाद में आपको पता चलेगा कि फट रहे हैं कि नहीं फट रहे हैं। अगर फट रहे हैं ना तो थोड़ा सा इसमें मैदा डालकर गूँथ लीजिएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं बिल्कुल नहीं फट रहे हैं। तो बाकी का जो हम बना के रखे हैं मिठाइयाँ एक एक करके हम तेल में डाल देंगे। तो मीडियम लो टू फ्लेम पे इसे सेकना है। गैस का फ्लेम बिल्कुल भी हाई नहीं करना है और धीरे धीरे इसे उलटते पलटते इसे तेल में तल लेना है। तो यहाँ पर तलने में आपको पाँच से छः मिनट का समय आपको लग जाएगा, क्योंकि गैस का फ्लेम बिल्कुल हाई नहीं करना है। हाई करेंगे तो ऊपर से लाल हो जाएंगे और बीच में कच्चे रह जाएंगे, इसलिए मीडियम लो टू फ्लेम पे धीरे धीरे इसे सेकना है। सुनहरा गोल्डन लाइट कलर। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो हमारी मिठाइयाँ बन रहे हैं काफ़ी अच्छे से फूल गए हैं। तो इस मिठाई को उलटते पलटते रहना है और हाथ को बिल्कुल भी नहीं रोकना है, ताकि चारों तरफ पूरी तरह से एकदम लाल हो जाए। तो यहाँ पर देख सकते हैं मिठाई जो हमारी बन रही है सुनहरा गोल्डन लाइट कलर आ गया है। इसके बाद में तेल में से छान कर इसे हम निकाल लेंगे। काफ़ी अच्छा से ये फूल गए हैं, देख सकते हैं कलर भी बहुत प्यारा सा आया है। तो इसे अभी हम निकाल लेते हैं प्लेट में, हल्का सा इसे ठंडा कर लेंगे, उसके बाद हम चाशनी में डालेंगे। तो दूसरी बैच भी इसे हम डाल देते हैं तेल में, ताकि साथों साथ दूसरी बैच भी हमारी बनकर तैयार हो जाए। और ये भी उलटते पलटते इसको भी रहना है, हाथ को बिल्कुल भी नहीं रोकना है, नहीं तो एक तरफ लाल हो जाएगा और एक तरफ कच्चे रह जाएंगे। तो यहाँ पर चाशनी एकदम ठंडी हो गई है उसके बाद में मिठाई को डाल देना है चाशनी में और अच्छा से इसे मिला देना है। अभी साइड में मैं रख दी हूँ और दूसरी बैच जो है वो भी हम फ्राई कर लेंगे इस तरह से। तो देख सकते हैं अच्छा से ये भी फूल गए हैं और अच्छा सा कलर आया है। तो केसर आप डालेंगे ना तो मिठाई के ऊपर बहुत अच्छा सा कलर आ जाएगी। इसे भी हम चाशनी में डाल देंगे। तो यहाँ पर मैं गरम गरम डाल दी हूँ चाशनी में, वो अच्छा से मिला देंगे। मिलाने के बाद में इसे हम दो घंटा के लिए रख देंगे ताकि चाशनी पूरी तरह से ये मिठाई एकदम सोख ले, एकदम रस से भर जाए। तो इसे ढककर रख देना है दो घंटा के लिए। दो घंटा के बाद मैं चेक कर रही हूँ तो देख सकते हैं एकदम मिठाई जो है ना एकदम रस से पूरी तरह से एकदम भर गई है।
चलिए निकाल लेते हैं इसे प्लेट में। तो कैसी लगी आज की सूजी और दो कप दूध में बनी हुई ये मिठाई की रेसिपी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। अभी तो बहुत सारे त्यौहार आ रहे हैं तो आप सस्ते में आप बहुत सारी मिठाई बना करके अपने घर में तैयार कर सकते हैं। घर का मिठाई बहुत ज़्यादा बढ़िया रहते हैं खाने में, ना तो कोई मिलावट रहता है ना कुछ रहता है, एकदम शुद्ध मिठाई रहते हैं। तो आप लोग एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा।
आप चाहे तो इसके ऊपर थोड़ा सा डेकोरेट भी कर सकते हैं, सिल्वर वर्क और काजू, बादाम, पिस्ता, जो भी ड्राई फ्रूट आप इसके ऊपर लगाना चाहते हैं लगा सकते हैं। तो यम्मी लग रही है ना मिठाई। तो आप लोग आप अपने घर में इस तरीक़ा से ट्राई ज़रूर से करिएगा। एकदम रस से भरी मिठाई बनकर तैयार हो गए हैं, देख सकते हैं एकदम मुलायम सॉफ्ट, एकदम मुँह में घुल जाने वाली मिठाई। इस मिठाई को आप महीनों तक आप फ्रिज में रखकर खाइए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। इस तरीक़ा से आप बनाएंगे तो आपकी मिठाई बिल्कुल भी नहीं फूटेंगे, एकदम नरम सॉफ्ट मुलायम गुलाब जामुन और रसगुल्ला से भी ज़्यादा टेस्टी मिठाई बनते हैं। तो मैं तोड़कर भी दिखा रही हूँ, देख सकते हैं रस से एकदम भरी हुई है। तो फ्रेंड आप लोग ज़रूर से ट्राई करिएगा। बहुत सारे त्यौहार आ रहे हैं तो अपने घर में इस मिठाई को एक बार ज़रूर बनाइएगा, आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली।
अगर आप सभी एक ही तरह की नाश्ता खा खा कर रोज़ परेशान हो चुके हैं तो आज मैं लेकर के आई हूँ आलू की बेहद मज़ेदार यूनिक नाश्ता की रेसिपी। मेहमानों को भी खिलाएंगे तो आपकी तारीफ़ करे बिना नहीं रुक पाएंगे, क्योंकि इतनी मज़ेदार रहती है कि हर रोज़ इसे बनाना आप पसंद करेंगे। तो इसके लिए हमें लेना है एक कप भर के दूध। तो यहाँ पर मैं आधा कप से थोड़ा ज़्यादा दूध डाली हूँ।
एक बड़े से बॉल में। अब इसमें डालना है घी। तो घी को हम मेल्ट कर लेना है और तीन छोटी चम्मच डाल देना है। घी डालने से ये नाश्ता काफ़ी खस्ता बनेगी। स्वाद के अनुसार डाल देना है इसमें नमक। नमक थोड़ा कम डालिएगा। साथ में डालना है बेकिंग पाउडर आधी छोटी चम्मच। आप बेकिंग पाउडर की जगह आप इनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप इनो डाल रहे हैं तो आधा पैकेट का ही इस्तेमाल करिएगा और अच्छा से मिक्स करेंगे। मिलाने के बाद में अब इसमें हम डालेंगे मैदा। तो आप चाहे तो गेहूं का आटा भी ले सकते हैं या मैदा भी ले सकते हैं, दोनों में से आप एक चीज़ ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ डेढ़ कप भर के मैदा। मैदा को डालने के बाद में अच्छा से इसको मिलाएंगे। आप चाहे तो हाथों की मदद से या कलछुला की मदद से मिला सकते हैं। दूध पहले मैं ज़्यादा नहीं डाली हूँ, आधा कप से थोड़ा सा मैंने ज़्यादा डाली हूँ। अगर दूध की ज़रूरत पड़ेगी तो वापस दूध डालकर गूँथ लेना है। अगर पहले आप ज़्यादा दूध डाल देंगे तो बहुत ज़्यादा ये जो आटा है ना गीली हो जाएगी, इसलिए दूध थोड़ा कम डालिएगा। दूध की जगह आप पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हाथों से मसल मसल कर आटा को अच्छा से गूँथ कर तैयार कर लेंगे। लगभग तीन से चार मिनट तक आटा को गूँथेंगे जब तक ये अच्छा से मुलायम चिकना ना हो जाए। आटा अच्छा से लग गई है, पाँच मिनट के लिए इसे रख देना है रेस्ट के लिए। तब तक हम इसके लिए आलू का मसाला बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैं ली हूँ बॉयल किया हुआ आलू चार। आलू को छील लेना है और छीलने के बाद में आलू को मैश कर लेना है। तो आप चाहे हाथों की मदद से या आप कद्दूकस भी कर सकते हैं, लेकिन एकदम बारीक मैश कर लेना है। आलू को मैश करने के बाद में अब इसमें कुछ मसाला डालेंगे। तो साबुत सौंफ डालेंगे। आप चाहे तो पाउडर भी ले सकते हैं, लेकिन अक्खा डालने से काफ़ी अच्छा टेस्ट आती है। तीन हरी मिर्च काट के डालेंगे, आधी छोटी चम्मच भुना हुआ जीरा का पाउडर, आधी छोटी चम्मच डालेंगे धनिया का पाउडर और तीखा के लिए थोड़ा सा कूटा हुआ लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे और स्वाद अनुसार इसमें नमक डालेंगे। आटा में भी नमक पड़ी हुई है, इसलिए नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा और धनिया की पत्ती डालकर अच्छा से मिला लेना है। तो बहुत ज़्यादा इसमें मसाला नहीं पड़ती है, कम मसाला पड़ती है और घर में सभी चीज़ें आपको आसानी से मिल जाएगी और काफ़ी अच्छा चटपटा सा मसाला बनकर तैयार हो जाती है आलू की। आलू का मसाला मैंने साइड में रख दिया है। यहाँ पर आटा भी तैयार हो गई है, पाँच मिनट हो गई है और आटा भी फूल गई है हल्का सा। आटा को मसलते हुए चिकना करेंगे, क्योंकि आटा रखने के बाद में हल्का सा इसके ऊपर टाइट हो जाती है तो उसको चिकना कर लेंगे, क्योंकि मैदा है। अगर आप गेहूं का आटा ले रहे हैं तो ज़्यादा उसको चिकना करने की ज़रूरत नहीं है। चिकना करने के बाद में आटा को दो भागों में तोड़ लेंगे और एक बड़ा सा पेड़ा का शेप दे देंगे। इसको हल्का सा चिकना करेंगे, उंगलियों से दबाते हुए इसको प्रेस करेंगे, हल्का सा दबाएंगे।
तो इसी तरह से दोनों लोई को बनाकर तैयार कर लेंगे ताकि बनाने में आसानी हो। और ये नाश्ता जो है एक ही बार में आप छः से सात लोग के लिए नाश्ता बनाकर आप तैयार कर सकते हैं। बहुत आसान है और टेस्टी बहुत ज़्यादा लगती है खाने में। थोड़ा सा इसके ऊपर आटा लगाएंगे, गेहूं का आटा या मैदा लगाकर बेलन से इसको बड़े साइज में बेल कर तैयार कर लेंगे। तो चकले पे रखकर या तो आप चॉपिंग बोर्ड पर रखकर आप रोटी को बेल सकते हैं। तो रोटी जितना पतला रहता है उतना ही पतला रखना है, लेकिन रोटी से इसकी जो लंबाई है बड़ी रखनी है। तो देख सकते हैं रोटी कितना पतला मैंने रखा है। अब चाकू की मदद से हल्का सा इसके ऊपर डिजाइन बनाएंगे इस तरह से। तो बीच में लाइन खींचेंगे, दो लाइन, फिर साइड साइड से हल्का हल्का लाइन खींचेंगे। तो दोनों तरफ तीन तीन लाइनें खींचनी है और बीच में इस तरह से खाना का शेप दे देना है। तो अभी मैंने कट नहीं किया है, अभी सिर्फ मैंने लाइन खींचा है। लाइन खींचने के बाद में अब साइड साइड से इस तरह से कट लगाएंगे। ध्यान से आप वीडियो देखिएगा, आपको बहुत ही ज़्यादा आसान लगेगी ये नाश्ता बनाने में और बहुत आराम से मैं बता रही हूँ। अब इसके ऊपर आलू का मसाला लगाएंगे। तो एक एक चम्मच पहले इसके ऊपर रख देंगे मसाला को, तो सभी खानों के ऊपर रख देंगे। बीच में बिल्कुल भी नहीं रखना है, सिर्फ साइड साइड रखना है। उंगलियों की मदद से या चम्मच की मदद से फैलाते जाएंगे। अगर आलू कहीं गुठली रह जाए तो उसको दबाकर उसको फैला दीजिएगा अच्छा से इस तरह से। आलू को मैंने मैश किया था तो हल्का सा कहीं कहीं गुठली रह गई थी, तो उंगलियों से मैं दबाकर उसमें अच्छा से मिला दे रही हूँ। तो इस तरह से सभी आलू का मसाला फैला देना है पूरी तरह से। तो ये देखिए सभी मसाला को मैंने फैला दी हूँ। अब एक तरफ से उठाएंगे और उठाने के बाद में इसके ऊपर घी या तेल लगाएंगे। आप चाहे तो घी या तेल दोनों में से एक चीज़ आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और दूसरे तरफ उठाएंगे, आपस में ज्वाइंट करेंगे और उंगलियों से हल्का सा प्रेस करेंगे। प्रेस करने के बाद वापस घी लगाएंगे। घी लगाने के बाद में बीच में इसको ज्वाइंट करेंगे। आप लोग ध्यान से वीडियो देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया नाश्ता मैं आज बना रही हूँ। अब दोनों तरफ एक एक करके इसको लगाते जाना है और घी ऊपर से डालते जाना है। घी बहुत ज़्यादा इसके ऊपर नहीं लगाना है, ब्रश की मदद से या चम्मच की मदद से हल्का हल्का लगाना है और एक एक साइड को उठाना है, उंगलियों से हल्का हल्का प्रेस करना है और दबाते जाना है।
तो ये देखिए, इसके ऊपर भी घी लगा देना है और साइड से जो आलू का मसाला मैंने लगाया है वो भी ज्वाइंट कर देना है। इसके ऊपर हल्का सा घी लगाना है। दोनों तरफ ज्वाइंट करने के बाद ऊपर के साइड भी अच्छा से ज्वाइंट कर देना है और उंगलियों से दबाते हुए इसको फैलाना है इस तरह से। आप सोच रहे होंगे कि मैं कोई पराठा या पूड़ी या कचौड़ी बना रही हूँ, बिल्कुल भी नहीं, कुछ अलग तरह की आज नाश्ता की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आप लोग को बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। एक मैं थाली ली हूँ बनाने के लिए, इसके ऊपर सिल्वर पेपर लगा देंगे। आप चाहे तो बिना सिल्वर पेपर का भी बना सकते हैं। थोड़ा सा तेल या घी लगाएंगे और इसके ऊपर रखने के बाद में उंगलियों से दबाते हुए इसको पूरी तरह से थाली में फैला देंगे। और जो दूसरी लोई बची हुई है उसको भी इसी तरह से बना लेंगे। फैलाने के बाद अब इसके ऊपर घी या तेल लगाएंगे। तो थोड़ा सा घी मैं लगा रही हूँ इसके ऊपर ब्रश की मदद से। लगाने के बाद में अब दूसरी जो लोई बची हुई है उसको भी सेम इसी तरह से बनाने के बाद में वापस इसके ऊपर रखकर फैलाना है। तो दबाते हुए पूरी तरह से थाली में ये एकदम अच्छा से फैला देना है। तो यहाँ पर मैं फैला दी हूँ हाथों से दबा दबा कर। अब कलछुला की मदद से मैं दबा रही हूँ पलटे से। दबाने के बाद में अब इसके ऊपर आप थोड़ा सा तिल डालेंगे और थोड़ा सा इसके ऊपर हम डाल देंगे कलौंजी। तो आपको अगर पसंद है कलौंजी या तिल तो डाल सकते हैं, नहीं तो हटा सकते हैं। डालने के बाद में प्लेट की मदद से इसको दबा देंगे अच्छा से ताकि ये निकले ना। अब पलटे की मदद से ऊपर दबाते हुए इस तरह से हल्का हल्का सा डिजाइन बनाकर तैयार कर देंगे। तो हल्के हाथों से दबाना है इस तरह से। तो एक तरह की ये डिजाइन बनकर तैयार हो गई है नाश्ते के ऊपर। अभी इसको चाकू की मदद से कटिंग कर लेना है। तो आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग इसके ऊपर कटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं कटिंग कर ले रही हूँ छोटे-छोटे साइज में, बहुत बड़े साइज में नहीं रखना है, छोटे-छोटे साइज में इस तरह से कटिंग कर लेना है। चलिए चलते हैं गैस की तरफ। इस नाश्ता को बनाने के लिए मैं ली हूँ एक कढ़ाई। कढ़ाई को मैंने गैस पे रख दिया है और एक जाली रख दी हूँ मैं कढ़ाई में। और ये जो नाश्ता वाली थाली है बीच में रख देना है और किसी प्लेट या थाली या लीड से इसे ढक देना है। लगभग 10 मिनट तक इसे स्टीम दिलाना है और बीच-बीच में मतलब चेक कर लीजिएगा ताकि जले ना और अच्छा से ये पक जाए। 10 मिनट के बाद में चेक करते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड, एकदम पूरी तरह से नाश्ता बन चुकी है। नीचे एकदम लाल हो गई है और ऊपर से इसका जो कलर है चेंज हो गई है। गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे निकाल लेंगे। तो अभी ज़्यादा इसको ठंडा नहीं करना है, हल्का सा गरम गरम है। चम्मच से मैं निकाल कर दिखा रही हूँ आप लोग को। ये नाश्ता बहुत आसानी से निकल जाती है। नीचे की तरफ लाल रहती है, ऊपर की तरफ जो है मुलायम सॉफ्ट रहती है, लेकिन खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो कैसी लगी आज की ये मज़ेदार नए तरह की नाश्ता की रेसिपी, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा, ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ आप तक वो वीडियो तुरंत का तुरंत पहुँचे। ये नाश्ता बनाने में भी बहुत आसान है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। समोसा, कचौड़ी, पकौड़ी, पिज्ज़ा से भी ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो एक बार ज़रूर से ट्राई करिएगा।
शेयर करने जा रही हूँ, जिनके यहाँ मावा नहीं है वो भी बिना सूजी बिना मावा का झटपट से गुझिया बना सकता है। बहुत बढ़िया बनती है, एकदम खस्ता बनती है। गुझिया बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा लगाएंगे। तो मैं ली हूँ यहाँ पर मैदा डेढ़ कप और चार छोटी चम्मच सूजी। दोनों को अच्छे से मिला लेना है। सूजी डालने से गुझिया लंबे समय तक खस्ता रहती है और बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बनकर तैयार होती है। दोनों को मिलाने के बाद अब मोयन के लिए इसमें डालेंगे घी। घी या रिफाइंड तेल जो भी आपके पास है ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं डाल रही तीन छोटी चम्मच घी। घी को गरम कर लेना है ताकि घी जो है मेल्ट हो जाए, पिघल जाए। घी को डाल देना है आटे में और अच्छा से इसको मिला लेना है। अभी घी गरम है तो चम्मच की मदद से इसको मिला लीजिएगा। अगर गरम गरम छुएंगे तो हाथों को जलने का डर रहेगी, इसलिए पहले चम्मच से मिला लीजिएगा। उसके बाद में हाथों से इसको मसल मसल कर अच्छा से पूरी तरह से आटा में मिला लेना है, ताकि जो घी है ना पूरी तरह से आटा में मिल जाए। घी थोड़ा ज़्यादा डालना है फ्रेंड, घी ज़्यादा डालेंगे तो जब हम गुझिया बनाएंगे तो ऊपर जो बबल्स आती है, छोटे-छोटे जो बबल्स की तरह फूल जाती है, वो बिल्कुल भी नहीं फूलेगी और आपकी गुझिया बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनेगी। हाथों में जब इस तरह से मुठिया बनाएंगे तो ये जो आटा है ना अच्छा से बन जाएगी। तो परफेक्ट ये आटा तैयार है गुझिया बनाने के लिए। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए आटा को हम अच्छा से गूँथ कर तैयार कर लेंगे। तो इसको मसल मसल कर इसको तीन से चार मिनट तक अच्छा से गूँथ लीजिएगा ताकि आटा बढ़िया से ये लग जाए। तो ना तो बहुत ज़्यादा इसको सख्त गूँथना है और ना बहुत ज़्यादा इसको नरम सॉफ्ट गूँथना है, बस मीडियम गूँथना है। जैसे हम चपाती बनाते हैं ना, उसे थोड़ा सा सख्त गूँथना है। अब इसे हम रख देते हैं साइड में ढककर पाँच मिनट के लिए ताकि सूजी अच्छा से फूल जाए। यहाँ पर मैं ली हूँ पनीर। तो यहाँ पर मैं पनीर 300 ग्राम के लगभग में इस्तेमाल की हूँ।
पनीर को हम ग्रेट कर लेंगे। तो आज मैं पनीर से बना रही हूँ फ्रेंड गुजिया बहुत बढ़िया बनती है, एकदम मावा का टेस्ट आती है। तो आप लोग ज़रूर से ट्राई करिएगा और बहुत ही ज़्यादा बढ़िया गुजिया के ऊपर मैं डिज़ाइन भी बनाने वाली हूँ, एकदम आसान तरीका से और झटपट से आप बना सकते हैं। तो पनीर को इस तरह से मैंने कद्दूकस कर लिया है। अब चलिए चलते हैं गैस की तरफ। तो गैस पे मैं ली हूँ एक पैन, आप किसी भी बर्तन में बना सकते हैं। एक चम्मच घी डाल देंगे और घी जैसे मेल्ट हो जाए, घी अच्छा से गर्म हो जाए, इसमें हम डालेंगे ड्राई फ्रूट। तो यहाँ पर मैं काजू ली हूँ, तो काजू को मैंने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर ली हूँ। आप काजू बादाम जो भी ड्राई फ्रूट है आप ले सकते हैं। और काजू को हल्का सा हम भून लेंगे आधी मिनट तक, ताकि इसका जो कच्चापन है निकल जाए। काजू भूनने से काफ़ी अच्छा सोनापन आ जाती है और काफ़ी ज़्यादा टेस्टी भी लगती है। काजू को भूनने के बाद में अब हम कद्दूकस किया हुआ है ये डाल देंगे पनीर। तो ये मार्केट का पनीर है फ्रेंड, आप चाहे तो घर पे भी बनाकर पनीर ले सकते हैं। पनीर को आधी मिनट तक चलाते हुए इसको भून लेंगे मीडियम लो टू फ्लेम पे, ताकि जो पनीर का कच्चापन है निकल जाए। आधी मिनट के बाद अब इसमें हम डालेंगे चार छोटी चम्मच डालेंगे दूध का पाउडर। जो भी दूध का पाउडर आपके पास है ले सकते हैं, अगर दूध का पाउडर नहीं है तो आप थोड़ा सा इसमें दूध डाल दीजिएगा। ये बिल्कुल मावा का टेस्ट आएगी, आप खाएंगे तो जैसे लगेगा फ्रेंड कि यह मावा का गुजिया है, बहुत बढ़िया टेस्ट आती है। दूध का पाउडर डालने के बाद में एक मिनट तक चलाते हुए पनीर के साथ भून लेंगे। मीठा के लिए अब इसमें डालेंगे चीनी। तो यहाँ पर मैं आधा कप चीनी का इस्तेमाल की हूँ और आधा कप नारियल का बुरादा का इस्तेमाल की हूँ। तो नारियल का बुरादा अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो नारियल को आप घिस कर भी ले सकते हैं। सूखा नारियल को घिस कर आप डाल सकते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आती है फ्रेंड। नारियल चीनी को डालने के बाद में गैस का फ्लेम मीडियम लो ही रखेंगे और मीडियम लो टू फ्लेम पे इसको दो मिनट तक चलाते हुए इसको मिक्स करेंगे। तो ये जो हमारी जो खोआ है फ्रेंड बिल्कुल तैयार हो गई है, बिना दूध का और बिना मावा का। थोड़ा सा इसमें मैं डाल रही हूँ किशमिश काट कर, आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट है ले सकते हैं। और गैस को बंद करने के बाद डालना है किशमिश। अब इसे हम रख देते हैं ठंडा होने के लिए। और यहाँ पर जो आटा है पाँच मिनट हो गई है और आटा बहुत अच्छा से सेट भी हो गई है। जो मैंने सूजी डाला था अच्छा से फूल भी गई है। मसलते हुए आटा को अब चिकना कर लेंगे। आटा को चिकना करने के बाद में अब इसको बड़े-बड़े लोइयां तोड़कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं तीन लोइयां बड़े साइज में तोड़कर तैयार किया है और इसको पेड़ा का शेप दे देंगे इस तरह से।
तो आप चाहे तो सभी इस तरह से बनाकर तैयार कर लीजिए, बनाने में बहुत आसानी होगी और झटपट से ये बन भी जाती है। तो इसको चिकना कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं दो पेड़ा बनाकर तैयार कर ली हूँ। इसी तरह से तीनों पेड़ा को बनाकर तैयार कर लेना है और थोड़ा सा इसके ऊपर मैदा गेहूँ का आटा लगा कर इसको बेल लेना है। लगाने से चकले के ऊपर बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी और बहुत आसानी से आप बेल पाएंगे। तो रोटी से बड़ा इसको बेलना है फ्रेंड, जितना बड़ा आप बेलेंगे उतना ज़्यादा इसमें पूड़ियाँ कटेगी। तो मैं बहुत ज़्यादा बड़ा इसको नहीं बेल रही हूँ, थोड़ा छोटे में ही बेल रही हूँ इस तरह से। आप चाहे तो इसको बड़े साइज में बेल कर और बहुत सारी पूड़ियाँ काट सकते हैं। तो देख सकते हैं रोटी कितना मैं मोटा ही रखी हूँ, ज़्यादा इसको पतला नहीं रखना है। अब एक कटोरी लेना है, कटोरी या गिलास लेना है। अब इस तरह से इसको पूड़ियाँ काट कर तैयार कर लेना है। तो बहुत आसान है फ्रेंड, पहले इस तरह से रोटी बेल लेना है और सभी पूड़ियों को इस तरह से काट कर तैयार कर लेना है। काटने के बाद पूड़ियों को किसी कपड़े से उसको ढककर रख दीजिए ताकि ये पूड़ियाँ बिल्कुल भी ना सूखे। तो चलिए इसी तरह से सभी पूड़ियाँ को काट कर तैयार कर लेते हैं। उसके बाद में गुझिया बनाना शुरू करते हैं। तो सभी पूड़ियों को मैंने काट कर तैयार कर लिया है। यहाँ पर जो मैंने मावा बनाकर रखा है वो ठंडी हो गई है। अब इसको थोड़ा-थोड़ा इसको लेंगे और हाथों में दबाते हुए इसको मुठिया बनाकर तैयार कर लेंगे। पहले इस तरह से हम बना लेंगे ताकि गुझिया बनाने में काफ़ी आसान हो और झटपट से हमारी गुझिया बनकर तैयार हो जाए। तो चलिए इसका मुठिया बनाकर हम तैयार कर लेते हैं। बहुत टेस्टी बनी थी फ्रेंड, कोई भी नहीं कहा था घर में, जो भी खाया था कि ये मावा का गुझिया है, किसी को पता भी नहीं चला कि मैंने पनीर से बनाया है। चलिए फ्रेंड, अब गुझिया बनाना हम शुरू करते हैं। तो हमें लेना है एक पूड़ी और पूड़ी के ऊपर रखना है ये स्टफिंग जो हम बनाकर रखे हैं गुझिया के लिए, बीच में रखना है और दोनों साइड से इसको पकड़ना है और हाथों से इसको उंगलियों से दबाते हुए इसको ज्वाइंट करना है। उंगलियों से दबाते हुए इसको पूरी तरह से चिपका देना है। अगर आप पूड़ी को ढककर रखेंगे तो पानी लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, आपस में वो अच्छे से चपक जाती है। दोनों कोनों को पकड़ना है और दोनों को ज्वाइंट करना है इस तरह से। तो बहुत बढ़िया सा डिज़ाइन मैं बना रही हूँ फ्रेंड, और बहुत अच्छा लगता है। तो लेना है इसके लिए कंघी, कंघी को अच्छा से धो लेना है और नीचे कटोरी रख देना है और कटोरी के ऊपर ये गुझिया रखकर कंघी की मदद से इसको दबाना है। तो कंघी आप मोटा लीजिएगा ताकि गुझिया का ऊपर जो डिज़ाइन बने थोड़ा इसको दूर दूर बने। तो देख सकते हैं कितना बढ़िया डिज़ाइन बनकर तैयार हुई है। तो मैं दो तरीका से आपको डिज़ाइन बनाना बताऊंगी फ्रेंड, एक चम्मच की मदद से, ये दूसरा तरीका मैं बताऊंगी। चम्मच की जो डंडी है उस तरफ से दबाना है धीरे धीरे। तो मैं बहुत आराम से आप लोग को बता रही हूँ, बहुत धीरे धीरे, ताकि आप लोग को अच्छा से समझ में आ जाए। एक बार आप बना लेंगे ना तो बहुत आसान है बनाना, आप मिनटों में बहुत सारी गुझिया बनाकर तैयार कर सकते हैं। बिना सांचा का, बिना मशीन का बहुत बढ़िया गुझिया बनती है, ये एकदम परफेक्ट, एकदम खस्ता बनती है। तो एक मैंने गुझिया बनाकर तैयार कर लिया है। अब दूसरी गुझिया मैं आप लोग को दिखा दे रही हूँ। बीच में स्टॉपिंग को रखेंगे, उंगलियों से दबाते हुए इसको अच्छा से पैक करेंगे। तो गुझिया आप सभी ने बहुत बार बनाए होंगे फ्रेंड, बहुत, क्योंकि होली में और दिवाली में तो गुझिया सबके घरों में बनाई ही बनाई जाती है। तो एक बार आप लोग मेरे तरीका से बनाकर देखिए फ्रेंड, हर बार आप गुझिया इसी तरीका से बनाएंगे, बहुत बढ़िया बनती है, एकदम खस्ता बनती है। और ऊपर बहुत सारे लोग गुझिया बनाते हैं ना, ऊपर बबल्स आ जाती है गुझिया के ऊपर और खस्ता भी नहीं बनती है। लेकिन इस तरीका से आप बनाएंगे आपकी गुझिया बहुत ज़्यादा खस्ता बनेगी और एकदम बढ़िया बनकर तैयार होगी। अब लेंगे ये कलछुला लेंगे फ्रेंड, तो ये रबड़ का कलछुला है, तो इसके मदद से इस तरह से दबा देंगे। तो आपको जैसा आसान लगे आप डिज़ाइन बनाने के लिए आप दबा सकते हैं। अब गुझिया के ऊपर हल्का हल्का डिज़ाइन हम बना देंगे कंघी से इस तरह से, तो देखने में बहुत ही ज़्यादा सुंदर लुक आती है। चलिए अब चलते हैं गैस की तरफ, गुझिया को हम तेल में तलते हैं। तो तेल में तलने के लिए मैं तेल को गरम कर ली हूँ। तो बहुत ज़्यादा गरम तेल में मत डालिएगा, नहीं तो क्या होती है ना कि गुझिया बहुत ज़्यादा लाल हो जाती है और खस्ता नहीं बनती है। तो तेल हल्का गरम रखिएगा और गुझिया को तेल में डाल दीजिएगा और धीरे धीरे देख सकते हैं बबल्स उठना शुरू हो गया है और धीरे धीरे इसको तेल में फ्राई करिएगा। जैसे नीचे हल्का सा लाल हो जाए, सिक जाए, वापस इसको ऊपर की तरफ इसको पलट देना है। उलटते पलटते अब इसे तीन से चार मिनट तक गुझिया को तेल में तलना है। तो देख सकते हैं मैं तेल ज़्यादा गर्म नहीं की हूँ, हल्का गर्म तेल में मैंने डाला है और धीरे धीरे गुझिया तेल में फ्राई हो रही है। इस तरह से तेल में तलेंगे ना तो बबल्स बिल्कुल भी नहीं आएगी और बहुत ही ज़्यादा खस्ता गुझिया बनकर तैयार होगी।
तो जैसे गुजिया लाल हो जाए उसके बाद में इसे तेल में से छान कर निकाल लेना है और सभी गुजिया को इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेना है। तो कैसी लगी गुजिया बनाने की ये तरीका फ्रेंड, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर ज़रूर से करिएगा। और जो फ्रेंड अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, नए नए आए हुए हैं, तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ आप तक वो वीडियो तुरंत का तुरंत पहुँचे। तो सभी गुजिया को मैं तेल में तल ली हूँ। देख सकते हैं कितना प्यारा सा कलर भी आया है, एकदम खस्ता बनी है और कहीं से भी बबल्स नहीं आया है। और कितना बढ़िया डिजाइन बनकर तैयार हुई है। Bina sancha Bina machine की हाथों से बनाए बहुत ही ज़्यादा सुंदर और खस्ता गुजिया। तो अभी मैं आप लोग को दिखा रही हूँ तोड़ कर भी कि कितना ज़्यादा खस्ता बनी है। ये देखिए बहुत ज़्यादा खस्ता बनी है फ्रेंड। आप इस गुजिया को आप पंद्रह से बीस दिन तक स्टोर कर कर भी रख सकते हैं। बिल्कुल भी ये गुजिया ख़राब नहीं होती है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो ज़रूर से ट्राई करिएगा। फिर कल मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।